कल आपको मैं आंसर की नहीं दे सका, इसका रीज़न है क्योंकि कल कुछ छात्रों ने ही क्वेश्चन बताए थे कि ये ये क्वेश्चन आया था, मात्र दो तीन ही छात्र बताए थे कि सर ये ये क्वेश्चन आया था। लेकिन रात में नौ बजे की बाद बहुत सारे स्टूडेंट का यहाँ पर मैसेज आया कि सर आज की डेट में ये ये क्वेश्चन पूछे गए थे। तो मैं आज आपको सुबह में ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ और ये जो पेपर है आपका 9 अप्रैल 2021 का पेपर है, जिसमें इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से ITI 2nd year का क्वेश्चन पूछे गए पेपर है, जो कि बिल्कुल आपका यहाँ पर ओरिजिनल पेपर है, जो कि आप देख सकते हैं। वैसे ही आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम में। तो जितने भी छात्र अभी तक एग्जाम नहीं दिए हैं वो लोग यहाँ पर देख कर प्रैक्टिस कर सकते हैं कि किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसके अनुसार आप तैयारी भी कर सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सभी लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर डायोड किस कोड को इंगित करता है? ये इंगित करता है टू एन तीस पचपन को। अब इसमें जो आपका टू एन तीस पचपन दिया गया है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि एक सक्रिय घटक कौन सा है। इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। देखिए मैं ऑप्शन आपको सभी यहाँ पर पढ़ के नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑप्शन आप खुद देख लीजिएगा, इससे ज़्यादा समय लगेगा मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है घटक कौन सा पूछा गया है, तो इसमें आपका जो ट्रांजिस्टर होता है एक क्या होता है, एक्टिव होता है, एक्टिव आपका घटक होता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। डी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि सिलिकॉन ट्रांजिस्टर के संचालन के लिए बेस एमिटर जंक्शन में न्यूनतम वोल्टेज की आवश्यकता क्या है, मतलब कितने इसमें वोल्टेज की आवश्यकता होती है सिलिकॉन ट्रांजिस्टर के संचालन के लिए। जिसमें जो आवश्यकता होती है जीरो दशमलव छः वोल्ट से जीरो दशमलव सात वोल्ट तक इसमें जो आवश्यकता होती है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि सिलिकॉन सामग्री में रोधिका वोल्टेज का क्या कारण है। इसका यहाँ पर रीजन पूछ रहा है इसका कारण का, तो कम परमाणु की संख्या के कारण इसका रोधिका वोल्टेज का यही रीजन होता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ए ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि एस सी आर का मुख्य अनुप्रयोग क्या है, मतलब कि इसका जो मुख्य मुख्य अनुप्रयोग होता है वो क्या है, प्रवर्धक के रूप में या दोलक या मल्टी वाइब्रेटर या मोटरों की गति। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, जिसको हम मोटरों का गति नियंत्रण के नाम से जानते हैं। तो डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। जितने भी छात्र कल की डेट में एग्जाम देने गए थे, सभी लोग इसको देख लीजिएगा। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि एससीआर का कौन सा चतुर्थांश प्रचालन रिवर्स बायसिंग में भारी करंट देता है? पहला चतुर्थांश या तीसरा चतुर्थांश या चौथा चतुर्थांश या दूसरा चतुर्थांश। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, जो कि तीसरा जो चतुर्थांश होता है उसमें क्या होता है, रिवर्स बायसिंग में भारी करंट देता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है यूजेटी। यूजेटी का मतलब क्या होता है, यूनिजंक्शन ट्रांजिस्टर होता है। इसमें पूछ रहा है क्या मुख्य कार्य क्या है, इसका जो मेन कार्य होता है वो क्या होता है। इसका मेन कार्य होता है दोस्तों रिलैक्सेबल जो ऑसिलेटर होता है उसको प्रचालन करना, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर आपका ए ऑप्शन दिया गया है। ये ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि क्लास ए एम्पलीफायर का मुख्य लाभ क्या है। क्लास जो ए एम्पलीफायर है इसका मुख्य कार्य क्या होता है? इसका मुख्य कार्य होता है दोस्तों निम्न विकृति प्रदान करना, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन हो जाता है। तो क्वेश्चन के अनुसार हम ए ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि जे एफ ई टी में पिच अप वोल्टेज का क्या प्रभाव है। इसका यहाँ पर प्रभाव पूछ रहा है कि इसका प्रभाव क्या है। इसका प्रभाव होता है ड्रेन करंट शून्य हो जाना, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर भी दिया गया ड्रेन करंट बिकम्स जीरो, मतलब कि ड्रेन करंट शून्य हो जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि तारों को गुच्छा करने के लिए कौन से केबल बंधों का उपयोग किया जाता है, रेशम बंध का या पीवीसी बंध का या नायलॉन बंध का या सूती बंध का। तो इसमें जो उपयोग किया जाता है दोस्तों वो नायलॉन बंध का उपयोग किया जाता है, जो कि ऑप्शन में आपका सी ऑप्शन दिया गया है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि पैनल बोर्ड में कौन सा डिवाइस ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से बचाता है, आइसोलेटिंग स्विच या समय देरी रिले या थर्मल अतिभार रिले या यहाँ पर आपको दिए गए मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो इसमें जो आपका सही हो जाता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर करेक्ट हो जाता है, क्योंकि पैनल बोर्ड में यहाँ पर पूछा है कि डिवाइस ओवरलोड, ओवरलोड मतलब यहाँ पर जो शॉर्ट सर्किट की सुरक्षा से बचाता है उसके बारे में। तो ये आपका मिनिएचर जो सर्किट ब्रेकर होता है, जिसको हम शॉर्टकट में एमसीबी के नाम से जानते हैं, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। तो डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया कि पेंच का उपयोग किए बिना पैनल बोर्ड में एमसीबी ओवरलोड या ओएलआर। अब यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, दोनों को मैं आपको बता देता हूँ। एमसीबी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर और यहाँ पर जो आपका दिया गया ओएलआर, ठीक है, ध्यान से देख लीजिएगा, हिंदी में लिखा गया मतलब एक ही है, ओ यहाँ पर देख सकते हैं ओ एल और आर, ठीक है। तो ये इसका मतलब होता है ओवरलोड रिले, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा, ये आपका इंपॉर्टेंट है। आगे इसमें क्वेश्चन में कह रहा है को माउंट करने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? जिसमें जो उपयोग किया जाता है दोस्तों उसको हम बोलते हैं डीन रेल का, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर हमारा ए दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि किस प्रकार का उपकरण मोटर्स को एक पैनल बोर्ड में हीटिंग और ओवरलोडिंग से बचाता है। इसमें जो आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको हम थर्मल रिले के नाम से जानते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि कंट्रोल पैनल वायरिंग में डी I N rail का उपयोग क्या है। जो डी I N जो रेल होता है उसका यहाँ पर पूछ रहा है कि उसका उपयोग क्या होता है। तो इसका उपयोग होता है दोस्तों वो स्क्रू के बिना कंट्रोल सामग्री लगाने में, अर्थात बिना नियंत्रण सामग्री लगाने में इसका उपयोग किया जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि कौन सा डिवाइस पैनल बोर्ड में पट्टियों और गुत्थे हुए केबलों से चमक आने से रोकता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम लक्स और थिम्बल्स, जो कि यहाँ पर लक्स और थिम्बल्स जो दिया गया हमारा क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन दिए गए। तो क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि ऑपरेशन के मोड के अनुसार किस ड्राइव को वर्गीकृत किया गया है, समूह ड्राइव या मैनुअल ड्राइव या व्यक्तिगत ड्राइव या निरंतर ड्यूटी ड्राइव। तो इसमें आपका जो सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एडी करंट ड्राइव के लिए किस नियंत्रण प्रणाली का उपयोग किया जाता है। इसमें जो उपयोग किया जाता है वो केवल स्लिप कंट्रोलर का उपयोग किया जाता है, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर आपका ए ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि एसी ड्राइव में एसी मोटर की गति को कौन सा उपकरण नियंत्रित करता है, मतलब कि कंट्रोल करता है। जिसमें एक आपका कंट्रोल करता है जिसको हम बोलते हैं माइक्रो प्रोसेसर। तो माइक्रो प्रोसेसर आधारित जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होता है उसके द्वारा हम यहाँ पर इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, डी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि डीसी मोटर में बल आघूर्ण के समानुपाती कौन सा है, ईएमएफ मतलब कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या फील्ड करंट या सिरों का वोल्टेज या आर्मेचर करंट, जिसको हम जानते हैं दोस्तों आर्मेचर करंट के नाम से, जो कि ऑप्शन में आपका डी ऑप्शन दिया गया है। क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया कि क्यों एसी ड्राइव ज़्यादातर प्रक्रिया संयंत्र में उपयोग किया जाता है, चलाने में आसान या नियंत्रण में मजबूत या बहुत ही अधिक शुरुआती बल आघूर्ण, जिसमें आपका जो सही हो जाता है। यहाँ पर एक और ऑप्शन देना चाहिए, यहाँ पर नीचे नीचे दिया गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं रख रखाव मुक्त लंबा जीवन, ये आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो मैच कर रहा है हमारा डी ऑप्शन ही करेक्ट हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किस शब्द से तात्पर्य है कि किसी पदार्थ का द्रव्यमान इलेक्ट्रोलाइट से एक कूलाम विद्युतीय द्वारा मुक्त होता है। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट जरूर कर लीजिएगा। इसमें जो आपका विद्युत रासायनिक तुल्यांक होता है वो जैसे कि यहाँ पर आपका डी ऑप्शन दिया गया है, तो ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। डी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था आपका कि एक डिस्चार्ज सेल के आंतरिक प्रतिरोध में क्या प्रभाव होता है, अधिक या कम या शून्य हो जाता है या समान रहता है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन के अनुसार जो आपका सही हो जाता है, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर वो आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर हम कौन सा ऑप्शन मारेंगे, ए ऑप्शन। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए ऑप्शन दिया गया, तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि स्वचालित स्पेटेड वोल्टेज स्टेबलाइजर का अनुपात कौन सा है, गीजर या गाइडनर या टीवी रिसीवर या एयर कंडीशनर। तो इसमें आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको हम टीवी रिसीवर के नाम से जानते हैं, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि वोल्टेज स्टेबलाइजर में इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में शॉर्ट सर्किट दोष की जांच करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है। इसमें किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है आपको इसमें बताना है। तो इसमें जो यहाँ पर उपकरण की बात किया जा रहा है, तो उपकरण में हम उपयोग करते हैं मल्टीमीटर का, जो कि मल्टीमीटर यहाँ पर हमारा दिया गया ऑप्शन में डी दिया गया है। तो क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि यूपीएस में कम बैकअप होने का कारण क्या है। ठीक है, बैकअप होने का यहाँ पर कारण क्या है वो भी कम का पूछ रहा है। इसका रीजन होता है कि बैटरी में जो एम्पियर आवर होता है, जिसको हम एच से इंडिकेट करते हैं, उसकी क्षमता पर्याप्त नहीं है, उसके कारण इसको कम किया जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि ऊर्जा का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है। ऊर्जा का जो प्राकृतिक स्रोत है वो सभी को मालूम है सूर्य, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार ए ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। ये तो दोस्तों आपका कल के पूछे गए एग्जाम का क्वेश्चन। यदि आप डेली पाना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है और यहाँ पर फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया, आप जुड़कर हर एक क्वेश्चन बता सकते हैं कि सर आज की डेट में ये क्वेश्चन पूछा गया था।